गैसीय अवस्था पाठ की इस कड़ी को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि vastvik गैसें क्या होती है, आदर्श गैसें क्या होती है और जो वे गैसें, वे vastvik गैसें जो aadarsh gas जैसा व्यवहार करती है वो आदर्श व्यवहार से विचलन कैसे दर्शाती है, इस वीडियो में हम अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं आदर्श गैसें। आदर्श गैसें कौन होती हैं कि वे गैसें जो सभी ताप व दाब पर आदर्श गैस समीकरण PV is equal to N R T का पालन करती है, आदर्श गैस कहलाती है। लेकिन सभी गैसें आदर्श गैस व्यवहार से क्या हो जाती है, विचलित हो जाती है। अतः प्रकृति में कोई भी गैस आदर्श नहीं है। मतलब ताप व दाब पर जो बॉयल, चार्ल्स और अवोगाद्रो से हमें जो आदर्श गैस समीकरण प्राप्त होता है उसका नियम का पालन नहीं करती है। बात करते हैं vastvik गैसों की, तो वह गैसें जो उच्च ताप, ध्यान रखिएगा, उच्च ताप व निम्न दाब पर गैस नियमों का पालन करती हैं। कौन से? उच्च ताप व निम्न दाब, यानी ताप क्या होना चाहिए, उच्च होना चाहिए, दाब क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, गैस नियम का पालन करती हैं, vastvik गैसें कहलाती हैं। लेकिन जो vastvik गैसें हैं कुछ कंडीशन में आदर्श व्यवहार से विचलित हो जाती है। तो देखते हैं क्या क्या वो कंडीशंस होती है कि vastvik गैसें जो है आदर्श व्यवहार से विचलित दर्शाती है। इसके लिए हम ग्राफ से अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहली बात तो ये है कि जो सभी गैसें हैं वे उच्च ताप व निम्न दाब, मैंने पहले ही बताया था कि ताप क्या हो, ताप उच्च हो, ताप का मान उच्च हो, दाब का मान कम हो, सभी गैसें आदर्श व्यवहार करती हैं। लेकिन जब हम दाब बढ़ाते हैं और ताप को कम करते हैं, जब हम दाब बढ़ाएं और ताप कम करें तो जो आदर्श गैस है वो आदर्श व्यवहार, सॉरी, वो vastvik गैसें हैं वो आदर्श व्यवहार से विचलित हो जाती हैं, क्योंकि दाब बढ़ाने पर और ताप कम करने पर हमें बॉयल का नियम पड़ता है कि आयतन होता है वो दाब के समानुपाती होता है, यानी जब दाब बढ़ेगा तो आयतन कम हो जाएगा, यानी दाब बढ़ाने पर जो आयतन है, आयतन का मान क्या हो जाता है, कम, जिस कारण से vastvik गैसें आदर्श व्यवहार से विचलित हो जाती हैं। लेकिन वह गैसें जो सरलता से द्रवित होती है, जैसे sulphur dioxide, carbon dioxide, ammonia, ये आदर्श व्यवहार से कम विचलित होती, इतना विचलित नहीं होती है। लेकिन जो आदर्श व्यवहार से गैसें विचलित हो जाती है उनके लिए हम संपीड्यता गुणांक से हम ज्ञात करते हैं। तो देखते हैं संपीड्यता गुणांक का व्यंजक क्या होता है। आदर्श गैस विचलन को हम संपीड्यता गुणांक जेड से ज्ञात करते हैं। जैसे पीवी बराबर एनआरटी आदर्श गैस का समीकरण है, तो उसके आगे हम संपीड्यता गुणांक को लिखते हैं। यहाँ से हमें जेड का मान निकालना है, तो जेड बराबर क्या है, संपीड्यता गुणांक जो पीवी बराबर एनआरटी और एन बराबर एक होने पर, पीवी बरोबर पीवी बटे आर टी आ जाएगा। और ये वी जो है वो vastvik gas का आयतन है। इसमें जब aadarsh gas का आयतन का भाग लगाएंगे तो विचलन का मान हमें ज्ञात हो जाएगा। उसके अनुसार हमें तीन मान प्राप्त होते हैं। आइए देखते क्या होता है। Z बरोबर पीवी अपॉन आर टी। जब Z का मान एक आता है तो PV is equal to N R T होता है और aadarsh gas से विचलन नहीं होता है। Z बरोबर एक होने पर aadarsh gas का विचलन नहीं होगा और ये कंडीशन केवल शून्य दाब पर सभी गैसें आदर्श होती है। यानी शून्य दाब पर इस जो संपीड़नता गुणांक है इसका मान क्या होगा, एक होगा। लेकिन जब Z का मान एक से अधिक हो तो धनात्मक विचलन दर्शाती है और जब Z का मान एक से कम हो तो ऋणात्मक विचलन दर्शाती है। और ध्यान रखिएगा कि हाइड्रोजन के लिए सभी दाबों पर यह धनात्मक विचलन ही दर्शाती है। हाइड्रोजन के लिए सभी दाबों पर हमेशा धनात्मक विचलन होगा। अब इसको कैसे ज्ञात करते हैं, हमने क्या सूत्र ज्ञात किया था कि V जो है वो vastvik gas है, इसमें V aadarsh gas का भाग लगाएंगे। मान लीजिए किसी गैस का आयतन, vastvik gas का आयतन भी 20 है, aadarsh gas का आयतन भी 20 है, तो इसके मान कितना निकल के आएगा, एक। अतः आदर्श व्यवहार से विचलन नहीं होगी। लेकिन जब vastvik gas का आयतन मान लीजिए 10 हो और aadarsh gas का आयतन कितना हो, 20 हो, तो Z का मान जो है वो एक से कम आएगा और ऋणात्मक विचलन होगा। और जब Z का मान अधिक होने पर, एक से अधिक होने पर धनात्मक विचलन दर्शाएगा। आइए हम एक ग्राफ देखते हैं। हमने क्या किया, दाब और आयतन के बीच में ग्राफ खींचा। ये जो लाइन जा रही है ये जो है आद-, aadarsh gas की लाइन है, यानी दाब का आयतन के साथ परिवर्तन है। और ये, और ये वाली जो लाइन जा रही है वो vastvik gas का दाब और आयतन के साथ वक्र है। यहाँ पर हमने इस दाब का, जब हमने यहाँ पर P को नियतांक मान लिया और जब यहाँ से आयतन देखा तो यहाँ पर vastvik gas का आयतन aadarsh gas के आयतन से अधिक होता है, तो जो विचलन होगा वो कैसा होगा, धनात्मक होगा। और यहाँ पर देखिएगा, यहाँ जो आयतन आ रहा है वो aadarsh gas का आयतन vastvik gas के आयतन से अधिक है, इस कारण कैसा विचलन होगा, ऋणात्मक विचलन होता है। अब ये विचलन के क्या कारण हैं, आइए इन कारणों को देखते हैं। ये पहला कारण है कि अणुओं द्वारा घेरा गया आयतन गैस के कुल आयतन की तुलना में नगण्य होता है। अणुओं द्वारा घेरा गया आयतन गैस के कुल आयतन की तुलना में नगण्य होता है। और जो दूसरा कारण है वो गैस के अणुओं के बीच कोई आकर्षण बल नहीं होता। इन दो कारणों से vastvik gas आदर्श व्यवहार से विचलन दर्शाती है। इस ग्राफ को एक बार वापस देखते हैं। हमने ये वाली जो लाइन जा रही है देखिएगा, ये aadarsh gas की लाइन है दाब और आयतन के साथ, और ये जो लाइन जा रही है ये vastvik gas की आयतन है दाब और आयतन के साथ। हमने यहाँ से दाब को बढ़ाया को देखा कि आयतन क्या आ रहा है, यहाँ पर आयतन आ रहा है और जो vastvik गैसें हैं उसका जो आयतन ये इस प्रारंभ में आ रहा है वो ये आ रहा है, मतलब vastvik gas का आयतन aadarsh gas का आयतन से यहाँ पर अधिक है तो जो विचलन होगा वो कैसा विचलन होगा, धनात्मक होगा। और यहाँ पर aadarsh gas का आयतन vastvik gas का आयतन से अधिक है तो जो विचलन होगा वो कैसा होगा, ऋणात्मक विचलन होगा। आइए vanderwal समीकरण को देखते हैं आगे। vanderwal ने जो aadarsh gas समीकरण था P V is equal to N R T, इसमें कुछ संशोधन किया था। और क्या संशोधन किया, एक तो इन्होंने आयतन में संशोधन किया और एक इन्होंने दाब में संशोधन किया। यहाँ से आयतन और दाब में संशोधन करके एक नया समीकरण दिया। तो जो उन्होंने आयतन में संशोधन किया वो क्या था कि गैस के अणुओं का आयतन शून्य नहीं होता है। जो गैस के अणु है उनका आयतन शून्य नहीं होता है। गैसों के लिए आयतन कुल आयतन से कम होता है और उन्होंने आयतन में से गैसों के आयतन का माइनस करके निकाला। और तो दाब में संशोधन किया वो क्या था कि गैस के अणु पात्र के भीतर अतिरिक्त बल का अनुभव करते हैं। और जो दाब में संशोधन किया वो था P प्लस ए एन का स्क्वायर बटे वी स्क्वायर. यहाँ ए और बी क्या है, vanderwal नियतांक है। और इन दोनों समीकरणों से जो vanderwal समीकरण निकाल के लाए वो क्या था, देखते हैं। P प्लस ए एन का square upon V square V minus N B बरोबर एन आर टी। पी यहाँ पर क्या है, दाब, ए क्या है vanderwal स्थिरांक, एन क्या है मोलों की संख्या, वी क्या है आयतन, यहाँ पे भी वी क्या है आयतन, जो आयतन में संशोधन किया था यह ये जो संशोधन है वो दाब संशोधन है और ये जो संशोधन है वो आयतन संशोधन है। इनका मान एनआरटी के बराबर होता है, आर पता ही है आपको, गैस स्थिरांक होता है। और <clears throat> ये जो ए और बी है वो vanderwal नियतांक है, इनका मान गैस की प्रगति पर निर्भर करता है और सामान्यतः गैस के लिए ए का मान बी से अधिक होता है। आइए हम इस ए और बी की इकाई निकालें। तो जो दाब संशोधन का व्यंजक था वो क्या था, ए एन का स्क्वायर बटे वी स्क्वायर. यहाँ से हमें ए ज्ञात करना है, ए को इधर ले जाएंगे तो जो दाब है वो क्या हो जाएगा, दाब इंटू आयतन का स्क्वायर बटे मोल का स्क्वायर। जो दाब है उसके लिए हम वायुमंडलीय दाब लिख सकते हैं। आयतन की इकाई क्या होती है, लीटर स्क्वायर और मोल का मोल। तो जो ए की इकाई निकल के आएगी वो होती है वायुमंडलीय दाब litre square mole minus two. और जो आयतन संशोधन था वो क्या था, एन बी के बराबर था। यहाँ से हमें बी की मात्रक निकालना है तो बी बराबर क्या हो जाएगा, वी बटा एन। वी यहाँ पे क्या है, आयतन का पद है, एन क्या है, मोलों की संख्या है, और जो आयतन है उसको हम लीटर में लिखते हैं।
<clears throat> मोल को हम मोल ही लिखते हैं तो बी बराबर आ जाएगा लीटर मोल माइनस वन। और एक बात ध्यान रखिएगा कि जो गैसें सरलता से द्रवित होती है उनके लिए ए का मान हमेशा स्थायी गैसों से अधिक होता है। तो ये था vastvik गैसों का vichalan vanderwal समीकरण। आपको वीडियो कैसा लगा इसको लाइक करें, शेयर करें।